C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारपस्तुत है कक्षा चार की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पांचवाँ पाठ अनीता की मधुमक्खियां प्रिष्ट 38 मेरा नाम अनीता खुश्वाहा है मैं मुजफ़र पुर जिले के बोचाहा गाउं में रहती हूं जो बिहार में है मेरे घर में मा, पिताजी और दो छोटे भाई है मैं कॉलेज में पढ़ती हूं और स्कूल के बच्चों को पढ़ाती हूं मैं मधुमक्खी पालने का काम भी करती हूं इतना सब कर पाना मेरे लिए आसान नहीं था जब मैं छोटी थी तब मैं दिन भर बकरियां चराती थी मेरा भी स्कूल जाने का मन करता था पर मा, पिताजी को लड़कियों का स्कूल जाना पसंद नहीं था यह एक सची कहानी है आनीता खुषवाह, एक चमक्ता सितारा है चमक्ते सितारे उन साधारन लड़कियों की असाधारन कहानिया हैं जिन्होंने स्कूल जाकर अपनी जिन्दगी बदल दी स्कूल जाना एक सपना उपना एक दिन मैंने स्कूल के अंदर जांक कर देखे लिया बच्चों को देखकर मैं अपने आपको रोक नहीं पाई और बच्चों की कतार में पीछे जाकर चुप चाप बैठ गई मुझे बहुत अच्छा लगा घर जाते ही मैंने हिम्मत करके मा पिताजी को स्कूल के बारे में बता दिया उन्होंने मुझे स्कूल जाने के लिए बिलकुल मना कर दिया उस दिन मैं बहुत रोई मेरे गाउं की एक टीचर ने मा पिताजी को समझाया कि पढ़ाई करना कितना जरूरी है उन्होंने बताया कि आठवें तक की पढ़ाई पर कोई खर्च भी नहीं होता पढ़ना तो सब बच्चों का अधिकार है मुझे पता नहीं कैसे पर मापिताजी मान गए मैंने स्कूल जाना शुरू कर दिया स्कूल में मैं बहुत ज्यादा नंबर तो नहीं लाती थी पर टीचर से सवाल बहुत पूछती थी हिसाब लगाओ कि स्कूल की सभी चीजों पर एक साल में तुम्हारा कितना खर्चा होता है आप एक तालिका बनाओ एक कॉलम में चीजें लिखो दूसरे कॉलम में उसमें आने वाला खर्चा एक स्कूल आने जाने में कितना खर्चा कॉपियां कितना खर्चा पैंसिल, पैं कितना खर्चा यूनिफॉर्म कितना खर्चा बस्ता कितना खर्चा खाने का डिबभा कितना खर्चा जूते कितना खर्चा इसके अलावा और कोई चीज है तो उसको भी लिखें उसमें कितना खर्चा होता है और फिर बताएं इन सब का कुल खर्च प्रिष्ट चालीस तुमने इस साल कितने रुपियों की स्कूल की कौपियां खरीदी हैं? तुम अपने स्कूल की यूनिफॉर्म कैसी चाहते हो? उसका चित्र कौपि में बना कर रंग भरो बच्चों के दो समू बनाओ स्कूल में यूनिफॉर्म होनी चाहिए इस बात पर बाद विवाद करो स्कूल में अनिता कहती है देखते ही देखते पांच साल बीत गए मैंने पांचवी कक्षा पास कर ली मुझे पता चला कि छटी कक्षा से खर्चा बढ़ जाएगा मा पिताजी ने कहा कि स्कूल छोड़ दो पर मैं आगे पढ़ना चाहती थी मैंने हल ढूंड ही लिया मैं अपने से छोटे बच्चों को पढ़ाने लगी उससे मुझे जो पैसे मिलते थे उनसे मैं आगे की पढ़ाई कर पाई एक याद मुझे याद है कि गाउं में कुछ बड़े लड़के भी बच्चों को पढ़ाते थे उन्हें मेरा बच्चों को पढ़ाना पसंद नहीं आया उन्होंने मेरे पास आने वाले बच्चों को डराना धमकाना शुरू कर दिया दो बच्चों को छोड़ कर सबने आना बंद कर दिया कुछ दिनों बाद बागी बच्चे भी लौट आए क्योंकि मैं उन्हें प्यार से पढ़ाती थी बताओ क्या तुम कुछ ऐसे लोगों को जानते हो जो पढ़ना चाहते थे लेकिन अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए उनके बारे में कक्षा में बताओ प्रेश्ट 41, हर बच्चे को हक है कि वह आठवी कक्षा तक की पढ़ाई मुफ्त कर सके क्या सभी बच्चों को यह अधिकार मिलता है? चर्चा करो क्या है RTE अधिनियम 2009 यह 6 से 14 साल के सभी बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार देता है दिरे दिरे मैंने गाऊवालों को समझाना शुरू किया कि सभी लड़कियों को स्कूल भेजें घर में मा पिताजी ने भी मेरी मदद करनी शुरू कर दी घर का सारा काम मेरी मा ही कर लेती थी मुझे पढ़ने के लिए काफी समय मिल जाता था एक, राज मैंने किसी को बताए बिना मोटर बाइक चलाना भी सीख लिया बहुत बार चोट लगी पर मज़ा आया स्कूल से मदुमक्खी पालन तक हमारे इलाके में बहुत सारे लीची के पेड़ हैं लीची के फूल मदुमक्खियों को लुबाते हैं इसलिए यहां लोग मदुमक्खियों को पाल कर शेहद बनाने का काम करते हैं मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी यह काम कर लूँ तब मैंने गाउं में मदुमक्खियों के एक सरकारी कोर्स में भाग लिया कोर्स में भाग लेने वालों में मैं अकेली लड़की थी ट्रेनिंग में मुझे पता चला कि अक्तूबर से दिसंबर तक का समय मदुमक्खियों के अंडे देने का होता है मदुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय यही होता है क्या तुमने कीडों को फूलों पर आते देखा है? उनके नाम पता करो और लिखो कौपी में उनके चित्र बना कर रंग भरो वे फूलों पर क्यों आते हैं? पता करो जब मदुमक्खी उड़ती है तो कैसी आवाज होती है? वैसी आवाज निकालो प्रिष्ट 42 अनीता मदुमक्खी पालक मैंने मदुमक्खी पालने का कोर्स कर लिया लेकिन अपना काम शुरू करने के लिए मेरे पास रुपए नहीं थे मैंने कुछ समय तक इंतजार किया और बच्चों को पढ़ा कर पांच हाजार रुपए बचाए इन रुपियों से मैंने मदुमक्खी पालने के दो बकसे खरीदे एक बकसे की कीमत दो हजार रुपए थी बागी बचे रुपियों से मीठा घोल बनाने के लिए चीनी और छटे को साफ करने के लिए दवाया खरीदी प्रिष्ट तैंतालीस सितंबर का महीना था दिसंबर तक मेरे पास इतनी मदुमक्खिया हो गई की दो बकसे कम पढ़ने लगे मैंने दो बकसे और खरीदे मुझे मदुमक्खियों के बारे में ज्यादा अनुभव नहीं था कई बार मदुमक्खियों ने मुझे काटा भी इससे मेरा चेहरा और हाथ सूज जाते थे दर्द भी बहुत होता था पर कहती किस से यह काम तो मैंने अपनी ही इच्छा से शुरू किया था ना पता करो तुम्हारे आसपास के इलाके में मदुमक्खियों के काटने पर क्या लगाते हैं मदुमक्खियों का चित्र कौपी में बनाओ उसमें रंग भी भरो तथा अपना मन पसंद कोई नाम रखो लीची के फूल फरवरी में खिलते हैं मैंने अपने चारो बक्सों को लीची के बगीचे में रखा मुझे हर बक्से से बारह किलो शेहद मिला जो मैंने बाजार में बेचा मुझे अपनी पहली कमाई मिले अब मेरे पास बीस बक्से हैं अनिता के बीस बक्सों की कुल कीमत क्या थी मैं रोज साइकल से कॉलेज जाती हूँ कॉलेज गाओं से पांच किलो मिटर दूर शेहर में है जब मैं कॉलेज जाती हूँ तो मा मदुमक्यों के लिए चीनी का गोल तयार करती है पिताजी मदुमक्यों की देख भाल करते हैं और बक्सों से शेहद निकालते हैं सभी गाओं के लोग उसे पहचानते हैं वह गाओं की सभी बैटकों में जाती है और लोगों को समझाती है कि पढ़ना सब के लिए बहुत जरूरी है कुछ लोग तो उस पर हसते भी है लेकिन अनीता को अपना काम करना है और वह करती है अनीता होल सेलर बनना चाहती है जिससे वह मदुमक्यी पालने वालों को शेहद की सही कीमत दिलाने में मदद कर सके पता करो अनीता और गाओं वालों को एक किलो शेहद के बदले 35 रुपए मिलते है तुम्हारे यहाँ एक किलो शेहद कितने रुपएओं का मिलता है तुमने किस किस रंग का शेहद देखा है क्या तुम्हारे घर में शेहद इस्तेमाल होता है किस किस काम के लिए हर छत्ते में एक रानी मक्षी होती है जो अंडे देती है छत्ते में कुछ नर्मक्षी भी होते है छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मक्षियां भी होती है ये दिन भर काम करती है शहद के लिए फूलों का रस ढूंडती है जब किसी मक्षी को रस मिल जाता है तो वह एक तहरे का नाच करती हैं इससे दूसरी मक्यों को पता चल जाता है कि रस कहां है? प्रिष्ट पैंतालीस वे रस से शहद बनाती हैं छत्ता बनाने का काम भी इनहीं का होता है और बच्चों को पालना भी ये ना हो तो न छत्ता बने और ना ही शहद इकठा हो शहद के बिना छत्ते की सारी मदुमक्यां भूखी ही रह जाती हैं नर्मक्य छत्ते के लिए कुछ खास काम नहीं करती मदुमक्य के अलावा और कौन से कीडे हैं जो समू में रहते हैं? मदुमक्यों की तरह ही चीटियां भी मिल जुल कर रहती हैं सभी चीटियों का काम बटा होता है रानी चीटियां अंडे देती हैं सिपाही चीटी बिल का ध्यान रखती हैं और काम करने वाली चीटियां बोजन ढून कर बिल तक लाती हैं दीमक और ततई ये भी इसी तरह सम्मू में रहते हैं। तुमने चीटियों का बिल कहा कहा देखा है? तुम ही क्या लगता है? किस तरह की चीजों पर चीटियां ज्यादा आती हैं? उनकी सूची बनाओ। चीटियों की कतार को देखो और बताओ कि उनका रंग कैसा है। प्रिष्ट 46 क्या तुम्हें कभी चीटियों ने काटा है? कैसी थी वह? काली या भूरी? छोटी या मोटी? या किसी और तरह की? क्या चीटि तुम्हारे पास आती है? कब? कुछ चोटी और बड़ी चीटियों को ध्यान से देखो। चीटियों के कितने पैर होते हैं? बड़ी चीटि के पैर कितने होते हैं? चोटी चीटि के पैर कितने होते हैं? एक चीटि का चितर कौपी में बनाओ और रंग भरो। तुम अक्सर मूंग भली खाकर उसके छिलके फेक देते होंगे चलो उनी छिलकों से रंग बिरंगे कीडे मकौडे बनाने की कोशिश करो उन पर रंग भरना मत भूलना अनीता की मदुमक्खियां अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पांचमा पाठ पस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.D. नईदिल्ली भारत